So hello students, how are you all, जय हिंद टू ऑल ऑफ you. आज हम डिस्कशन करने जा रहे हैं अपना modern history का सेकंड चैप्टर हम देखने वाले हैं। इससे पहले हमने डिस्कशन किया था कि arrival of Europeans in India, Bharat में यूरोपियंस का आगमन जो था वो हमने देखा था। हमने देखा कि कैसे पुर्तगाली, डचेस, अंग्रेज, डैनिश, फ्रांसीसी भारत में आए और उनके आने के क्या क्या परिणाम हुए। अभी तक हमें ये समझ में आया कि जो अंत में हमने देखा कि फ्रांसीसियों के साथ अंग्रेजों का जो कर्नाटक के तीन युद्ध हुए थे, उसके बाद अब ये सिद्ध हो चुका है कि यहाँ पर भारत पे जो आगामी वर्षों में जो राज किया जाएगा वो अंग्रेजों को के द्वारा होगा, क्योंकि जो पेरिस की संधि सत्रह में जो हुई थी अंग्रेजों की फ्रांसीसियों के साथ युद्ध के दौरान, उसमें ये तय हो गया था कि फ्रांसीसी अब अपनी किलेबंदी नहीं कर सकते, वो सिर्फ व्यापारियों की तरह ही यहीं पर रहेंगे और अंग्रेज अब यहाँ पर सर्वे सर्वा बनकर उभरे थे। अब हम आगे की कहानी देखने जा रहे हैं कि क्या हुआ इस बीच में। सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी के करीब करीब यहाँ पर प्लासी का एक युद्ध होता है बंगाल में। मैंने इसका डिस्कशन हल्का सा पहले किया था, आज इन सब चीज़ों को डिटेल में देखेंगे। अब हम पूरी तरीके से देख रहे हैं कि अंग्रेज भारत के जो प्रभावशाली क्षेत्र थे, बंगाल है, पंजाब है, मराठा है, इस तरह के जो क्षेत्र हैं, इन इस जगह के जो राजा महाराजा हैं, इनको कैसे धीरे धीरे हराएंगे, कैसे धीरे धीरे यहाँ पर अपने राज्य का विस्तार करेंगे, इसको हम सीखने वाले हैं। ये पूरा चैप्टर जो होगा ये इसी पर बेस्ड है। इसे कहेंगे अंग्रेजों की भारत विजय यानी British conquest of India. इसी को हम यहाँ पर डिस्कशन करने वाले हैं। ये इन टॉपिक्स में जाएगा, ये मैंने आपको बता दिया। वन बाय वन हम देखेंगे, सारा एक दिन में कवर नहीं होगा। आज हम जो देखेंगे वो देखेंगे बंगाल का अधिग्रहण, इसका पहला पार्ट देखेंगे ऑलमोस्ट, ये फिर दो लेक्चर में कवर करूंगा। उसके बाद मैं कोशिश करूंगा कि हर एक जो पॉइंट है उसको एक एक लेक्चर में मैं कवर करूं। इस तरह से लगभग सात आठ लेक्चर इसके भी जाएंगे। और क्योंकि आप देख रहे हैं कि ये हमारा एट्थ लेक्चर है, सात लेक्चर इससे पहले वाले चैप्टर में भी हुए हैं। मैं ज़्यादा बड़े वीडियो नहीं बनाने की कोशिश करता हूँ लेंथ में, क्योंकि वो थोड़ा सा देखने में आपके डिजिटली गैजेट के साथ जब आप रहते हो तो आपको थोड़ा सा आइज़ वगैरह में प्रॉब्लम ना आ जाए, इसलिए मैं ज़्यादा लंबे वीडियो नहीं बनाता हूँ। कोशिश करता हूँ कि भले वीडियो की नंबर ऑफ वीडियोस ज़्यादा बन जाए, लेकिन उनकी जो लेंथ हो वो थोड़ा सा कम रहे कंपेरेटिवली, लेकिन फिर भी thirty minutes I think ideal है। सबसे पहले हम देखेंगे बंगाल का अधिग्रहण कैसे किया गया होगा, क्योंकि बंगाल उस समय का बहुत समृद्धशाली क्षेत्र था। बंगाल पर अधिकार कर लेना यानी कहीं ना कहीं भारत पर अधिकार कर लेने के समान ही था लगभग लगभग, क्योंकि उसमें बड़ी अपार धन संपदा वहाँ पर थी। क्योंकि काफ़ी आप देखेंगे कि वहाँ पर तरह तरह की जो नील की खेती होती थी या फिर जूट की, आज भी जूट के लिए फेमस है वो इलाका, तो इस तरह से व्यापारिक जो फसलें होती हैं यानी व्यावसायिक जो फसलें होती हैं उसकी अच्छी खासी वहाँ पर खेती वगैरह होती थी, जिसके कारण वो काफ़ी समृद्ध था। यूरोप यूरोपियंस जो थे वो यहाँ से सामान ले जाते थे, अपने वहाँ का सोना चांदी भारत में लाते थे, इस कारण से वो काफ़ी समृद्ध बन चुका था। अगर मैं कालखंड की बात करूं, यहाँ पर कौन कौन से नवाब इस समय हुए, लगभग लगभग हम स्टार्ट कर रहे हैं सत्रह सौ सत्रह ईस्वी से। कौन कौन से यहाँ पे बंगाल के नवाब हुए, थोड़ा सा आप प्लीज़ समझना। सबसे पहले इसमें एक नवाब हुए, इनका नाम है मुर्शीद कुली खान। यहीं से हम स्टार्ट करते हैं बंगाल के नवाबों को। मैं थोड़ा ऐसे ही लिख रहा हूँ आपको समझाने के लिए, मुर्शीद कुली खान है। उसके बाद एक है, इनका नाम है सरफराज, और उनसे पहले है साहबुद्दीन। यह है साहबुद्दीन, अभी मैंने लिखा हुआ आ गया, आप डोंट वरी। ये साहबुद्दीन है और इनका नाम है सुजाउद्दीन है बेसिकली। मैं लिख देता हूँ यार यहाँ पे, वरना आपको ना कंफ्यूजन हो जाएगा। यह है मुर्शीद कुली खान, यह है सुजाउद्दीन, सुजाउद्दीन, सुजाउद्दीन। उसके बाद यह है सरफराज, सरफराज खान। उसके बाद ये हैं अलीवर्दी खान। थोड़ा सा प्लीज़ ध्यान से समझना, चीज़ें हमें नो डाउट याद करनी होती है, लेकिन अगर हम थोड़ा सा समझ के काम कर रहे हैं ना तो बहुत सारा आसान हो जाता है काम। इसके बाद यहाँ पर आते हैं सिराजुद्दौला, और सिराजुद्दौला के बाद मीर जाफर, फिर मीर जाफर के बाद मीर कासिम, फिर से मीर जाफर, फिर नजमुद्दौला, फिर शैफुद्दौला। ये पैटर्न रहता है। आपको यहाँ से आगे याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि आपको अपने आप याद हो जाने वाला है थोड़ी देर बाद। मैं आपको भी बोल भी नहीं रहा कि आप याद करो, मैं बस एक हिंट दे रहा हूँ कि ना ये मुर्शिद कुली खान से यहाँ की कहानी शुरू हो रही है, ये आप समझना। और अलीवर्दी खान तक ये लगभग ग्रेजुअल वे में जाएगी, कोई खास परिवर्तन यहाँ पर नहीं हुए। लेकिन इसके बाद जब यहाँ पर सिराजुद्दौला आते हैं, जिन्हें हम शॉर्ट में कभी-कभी सिराज भी कहेंगे, तो जो सिराजुद्दौला आते हैं इनके समय यहाँ पर एक परिवर्तन होता है, बड़ा भयंकर परिवर्तन होता है जो कि भारत की पूरी स्थिति को बदल के रख देने वाला है, वो यहाँ पर होगा। तो आपको ना कैसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है इस पर बेस्ड, जो मैंने पर्टिकुलर चीज यहाँ पर लिखी है कि इनको ना इनके क्रम में लगाओ, कि इनका बंगाल के नवाबों को इनके क्रम में लगाओ, कौन आगे कौन पीछे टाइप का। इसके आगे की चिंता मत करना, ये एस से लेके यहाँ तक का आपको आ जाएगा आराम से समझ में। बस थोड़ा सा आगे का ध्यान रखना, जैसे एम एस धोनी है ना, तो एम एस सा, मतलब एम एस सा कोई नहीं ऐसा कहना चाह रहे जैसे कोई, तो एम एस और उसके बाद सा है सा, तो आपको थोड़ा याद रख सकते हो। मुर्शिद कुली खान, ये धीरे धीरे आपको याद होने लग जाएगा। मुर्शिदाबाद जैसा आपने नाम सुना होगा, इन्हीं के नाम पे पड़ा हुआ है। इसके बाद यह है सुजाउद्दीन, सुजाउद्दीन धीरे धीरे याद हो जाएगा आपको नाम। यह है सरफराज, सरफराज नाम आपने शायद सुना होगा कभी, सरफराज खान। यह है अलीवर्दी खान। बस इन चारों को हो सके तो प्लीज पैटर्न में याद रखना है यार थोड़ा सा। लेकिन देखो क्या होता है ना कि एक दो बार आज आप फर्स्ट टाइम सुन रहे हो सकते हो, लेकिन आप तीन चार पांच बार जब रिवाइज रिवाइज करते हो, ये बहुत तेजी से चीज़ें दिमाग में सेट हो जाती है। जहां ट्रिक की जरूरत होगी मैं वो बताऊंगा, डोंट वरी, ठीक है। तो फिलहाल ये आपके सामने मैंने पैटर्न रख दिया। इनके सन याद रखने की जरूरत नहीं है, आप सिर्फ इनका सीक्वेंस याद रखो, क्योंकि आपका क्वेश्चन ऐसे ही बनेगा कि बताओ कि इनमें से कौन पहले कौन बाद में, इस तरह से। तो यहाँ से यहाँ तक का आई गेस आप समझ गए होंगे, यहाँ से यहाँ तक का, ठीक है। अब उसके बाद हम स्टार्ट कर रहे हैं आगे की अपनी कहानी की क्या क्या होता है। अब जरा समझेंगे समझेंगे बात को। देखिए 1756 ईस्वी तक राजकाज चलता है अलीवर्दी खान का। अलीवर्दी खान लगभग 1756 ईस्वी तक शासन करते हैं। अब अलीवर्दी खान के बाद यहाँ पर जो अगला शासन हो रहा है वो सिराजुद्दौला एक नए नवाब के रूप में निकल कर आते हैं। ऐसा नहीं है कि सिराजुद्दौला को सबने नवाब मान लिया था, बड़ी मुसीबतों से बड़े संघर्ष के बाद ये नवाब बने। इनकी एक मौसी थी, अभी नाम याद आ गया अचानक से इसलिए बोल रहा हूँ, घसीटी देवी था उनका नाम, घसीटी इस तरह से नाम था कुछ। उनकी मौसी चाहती थी कि मौसी का बेटा बने नवाब, लेकिन इस चक्कर में फिर उनकी सिराजुद्दौला के साथ बनती नहीं थी। सिराजुद्दौला का नवाब बनना इतना आसान नहीं था, बिल्कुल कांटों भरा ताज था। क्यों था कांटों भरा ताज? क्योंकि एक तो खुद इनकी मौसी वगैरह ये इनके विपक्ष में खड़े हुए, ऐसे ही कुछ और लोग भी हैं, जैसे कि एक का नाम है राय दुर्लभ, मैं भी बताऊंगा आपको, प्लीज डोंट वरी। राय दुर्लभ है, राय वल्लभ है, राय दुर्लभ है, राय वल्लभ है, जगत सेठ है। ये आपको जरूरी नहीं है हर एक नाम याद रखो, मुझे याद आ रहा है इसलिए मैं बोल बोल दे रहा हूँ। अमीर चंद है, ठीक है ना, ये, ये कुछ ऐसे लोग हैं जो है तो इस दरबार के ही, इस नवाब के दरबार में ही रहते हैं, लेकिन ये खुश नहीं है सिराजुद्दौला से, ये सिराजुद्दौला के खिलाफ हैं। घर बैठ के, यानी कि घर के भेदी हैं एक तरह से समझ लो, यानी कि यहीं बैठ के इसके खिलाफ षड्यंत्र रचते रहते हैं। इस तरह से आपके पास एक बंदा और है, इसका नाम है मीर जाफर। देखिए आप मेरी बात समझना, क्योंकि मेडिवल हिस्ट्री जब हम पढ़ते हैं ना, मध्यकालीन भारत जब मुगल आते हैं तो मुगलों की एक अपनी व्यवस्था थी प्रशासन चलाने की। उसमें क्या होते थे, मीर होते थे। मीर कहने का मतलब था जो प्रमुख सेनापति टाइप का होता था, पूरी सेना वगैरह को देखता था, जो फौजदारी मामले देखता था, उसे, उसको एक पदवी दी गई थी जिसे कहते थे मीर, मीर कहते थे यहाँ पर इसे। और इसी तरीके से अगर आप देखोगे कि एक दीवान का पद यहाँ पर होता था जिसे दीवान जनरली कहते थे। अब ये जो राय दुर्लभ है, ये राय दुर्लभ जो है ये यहाँ का दीवान है बंगाल का। इस समय, इस समय बंगाल का दीवान चल रहा है जब सिराजुद्दौला है। और ये मीर जाफर जो है ये यहाँ का सेनापति या मीर है। मीर इसकी पदवी है, मीर इसका नाम नहीं होता, मीर पदवी टाइप की होती है। तो जाफर था बेसिकली, इसका नाम मीर जाफर। तो आप समझ गए होंगे ये सेनापति के पद पे था, ये दीवान था। ये दो बड़े प्रमुख लोग थे। क्यों प्रमुख थे? क्योंकि पूरा राजस्व का मामला, जो टैक्स वगैरह लेने होते हैं, वो राजस्व जो रेवेन्यू कलेक्शन होता है, वो सारा काम ये दीवान करता है, राय दुर्लभ। और ऐसे ही जो पूरी सेना वगैरह को देखने का काम है, एक तरह से मुख्य सेनापति आप जिसे समझ सकते हो, वो काम है मीर जाफर का। और ये दोनों ही बंदे सिराजुद्दौला के खिलाफ है ना, ये दो, ये दोनों ही नहीं बल्कि ये बाकी लोग भी। इन लोगों की भूमिका कैसी है, ये यहाँ के क-, नाम से अमीर चंद है, सच में अमीर लोग हैं, यानी कि ये लोग बैंकर टाइप के हैं यहाँ के, यानी कि यहाँ के थोड़े से अमीर किस्म के लोग हैं, यानी कि इनका प्रभाव है वहाँ पर। इसका मतलब ये जितने लोग आपको दिख रहे हैं सब के सब सिराजुद्दौला के खिलाफ ही हैं एक तरह से। इसमें अभी याद आ गया मुझे, इसलिए मैं बोल रहा हूँ कुछ फैक्ट्स ताकि थोड़ा सा कॉन्टेक्स्ट बन पाए। आपको हर एक बात याद नहीं करनी, आप ऐसा स्टोरी प्लीज सुनना जहां पर लिखने वाली चीजें याद करने वाली चीजें मैंने सब लिखी हुई है, उतना याद कर लेना बस। फिलहाल देखो राय वल्लभ के बारे में मुझे एक बात याद आती है कि इनके एक बेटे हैं, उसका नाम कृष्णदास है। कृष्णदास ने क्या किया कि सिराजुद्दौला के जो राज खजाना था ना, उसमें से कुछ रुपये वगैरह लेके भाग गया। जैसे भारत से भी कभी-कभी लोग विदेश भाग जाते हैं पैसा चुरा के या फिर बैंक वगैरह से वो करके, वैसे ही राय वल्लभ का ये सन है कृष्णदास, बेटा है, भाग गया। अरे ये भाग के गया कहाँ? ये भाग के गया एक कासिम बाजार पड़ता है वहां पर, कासिम बाजार पड़ता है बंगाल में ही ये कासिम बाजार, वहां पर जाकर छुप गया। और इसको पनाह देने वाले जानते हो कौन है? ईस्ट इंडिया कंपनी के अंग्रेज, यानी कि जो कम, अंग्रेज है कंपनी वाले, उन्होंने इसको पनाह दे दी, क्योंकि अंग्रेज कहीं ना कहीं इन लोगों के साथ है। क्यों? क्योंकि वो सिराजुद्दौला उनका दुश्मन हो गया एक तरह से, सिराजुद्दौला नवाब है और दुश्मन का दुश्मन अपना दोस्त, इसीलिए अंग्रेज के ये सारे के सारे एक तरह से दोस्त हैं लगभग लगभग। अभी जो राय वल्लभ है, इसका बेटा कृष्णदास अंग्रेजों की पनाह में चले गया। अंग्रेजों ने इसे छुपा दिया अपनी फैक्ट्री में ले जाके, जहां पर इनकी फैक्ट्रियां वगैरह इन्होंने बनाई थी, फोर्ट विलियम आप जानते हैं, कलकत्ता जो बसा था फोर्ट विलियम उसी को कहते हैं। क्लियर है? सोलह सौ अट्ठानवे, ठीक है। अब कहने का मतलब यह है कि अंग्रेज, अब इससे क्या हुआ, सिराजुद्दौला ने जब अंग्रेजों से बोला कि भैया मैं आपकी फैक्ट्री वगैरह जो है मुझे इसमें तलाशी लेनी है, क्योंकि मुझे शक है कि कृष्णदास भाग के आया है, अंग्रेजों ने परमिशन नहीं दी।
सिराजुद्दौला ने बोला ये तो गजब हो गया यार, मतलब मैं नवाब यहाँ बंगाल का और ये लोग मुझे परमिशन नहीं दे रहे। गुस्सा आ गया सिराजुद्दौला को। सिराजुद्दौला ने इनके खिलाफ युद्ध वगैरह छेड़ दिया हल्के फुल्के। सिराजुद्दौला गया सीधे बंगाल में कासिम बाजार में और हमला कर दिया। फोर्ट विलियम पर उसने अधिकार कर लिया। सिराजुद्दौला ने फोर्ट विलियम पर अधिकार कर लिया और ये घटना लगभग लगभग 20 जून की बताई जाती है। ये घटना लगभग लगभग जो आती है ये है ट्वेंटी जून की 1756 की। थोड़ा सा आप टाइमलाइन को समझना जरा। 20 जून 1756 को लगभग लगभग इस समय कासिम बाजार पे हमला करता है और कासिम बाजार पे हमला करके अंग्रेजों को भगा देता है। अंग्रेज उस समय यहाँ पे कोई लड़ाकू टाइप के नहीं थे, मतलब वो व्यापारी टाइप के थे, जो उनकी जो कोठी वगैरह थी उस पर हमला करता है, उन्हें भगा देता है। अंग्रेज भागते हुए फुल्टा द्वीप में शरण लेते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा गया कई बार। फुल्टा द्वीप में शरण लेते हैं। फुल्टा द्वीप की स्थिति आज के आधुनिक उड़ीसा में पड़ती है। उड़ीसा उस समय लगभग बंगाल का ही हिस्सा मान के चल लो, ये बाद में बने उड़ीसा वगैरह। तो उड़ीसा जो वर्तमान उड़ीसा है वहां पर एक फुल्टा द्वीप पड़ता है, गंजाम नाम की एक जगह है वहां पर जिला, वहां पर पड़ता है ये फुल्टा द्वीप। वहां पर ये अंग्रेज भाग के गए। ये आपको मैं सब लिखा हुआ दिखाऊंगा आगे, मैं शॉर्ट में आपको कहानी बता रहा हूँ। ये अंग्रेज जब भाग के फुल्टा द्वीप में चले गए, अब यहाँ पर इसने अपना अधिकार कर लिया। कहाँ पर? फोर्ट विलियम पर, क्योंकि कब, जो ये कब्जा हुआ है 20 जून वाला, ये फोर्ट विलियम का कब्जा है। और फोर्ट विलियम कुछ और नहीं, आप जानते हो कलकत्ता को ही कहते थे, जहां पर उन्होंने अपनी किलेबंदी की थी अंग्रेजों ने। पहले भी हमने जिक्र किया था फोर्ट विलियम का। Got it. अभी क्या होता है कि अब इसने सिराजुद्दौला ने यहाँ पर हमला कर दिया, वो कर दिया। अब इसमें एक बात बोली जाती है, उसे कहते हैं ब्लैक होल की घटना। ब्लैक होल शुरुआत में लगता है कि ये तो साइंस का ब्लैक होल तो नहीं है जो यार हम साइंस में पढ़ते हैं फिजिक्स में, नहीं वो ब्लैक होल नहीं है। इसका जिक्र किया है एक इंसान ने, इसका नाम है हालवेल। हालवेल, अभी मैं आपको कुछ बताता हूँ। ये हालवेल कौन है? ये हालवेल बंगाल का अंग्रेजों की तरफ से गवर्नर है, यानी अंग्रेज जो गवर्नर बनाते थे ना अपने, एक कार्यकारी गवर्नर, यानी कि उस पर्टिकुलर समय के लिए, थोड़े टाइम के लिए इसको गवर्नर बनाया था, यानी कि 1760 के करीब ये गवर्नर है। इसने बाद में जिक्र किया इस बात का, जब ये 1760 में गवर्नर बना, इसने बाद में एक बात का जिक्र किया है। ये कहता है कि सिराजुद्दौला ने, यानी कि जो सिराजुद्दौला है, जब इसने यहाँ पर आक्रमण किया था तो इसने लगभग लगभग 146 अंग्रेज अंग्रेजों को, जो कंपनी के अंग्रेज थे, एक छोटी सी 10 बाई 10 की कोट, कोठी में एक छोटा सा कमरा आप समझ लो, उसमें 146 लोगों को बंद कर दिया। नॉर्मली मैं मान के चल रहा हूं कि एक जितना हमारा एक छोटा सा किचन टाइप होता है इतना समझ लो आप। तो 146 लोगों को यहाँ पर कैद कर दिया और अगले दिन जब रात, पूरी रात भर ही कैद रहे, जब सुबह निकले तो केवल 23 जने जिंदा निकले। ये इसका स्टेटमेंट है, किसका? हालवेल का। हालवेल ने अपना स्टेटमेंट दिया, इसी को इसने ब्लैक होल की घटना का है। इसने कहा कि सिराजुद्दौला ने, अब ये क्या, अब देखिए मैं आपको एक बात बताता हूँ, यहाँ पर एक है ना, एक किताब है सियारुल मुतखैनीन, प्लीज थोड़ा सा ध्यान से सुनना, कई बार किताबों के नाम पूछे जाते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट बुक है। सियारुल मुतखैनीन एक किताब है, ये सियारुल मुतखैनीन किताब लिखी है हुसैन ने। अब इसका पूरा नाम आप देख लेना, अभी पीछे दिखा दूंगा। हुसैन ने अपनी किताब लिखी है, ये उस समय का समकालीन इतिहासकार है। अब हम लोग जब देखते हैं हुसैन की जब किताब को पढ़ते हैं सी आर एल मुतखैनिन, हमें कहीं पर भी इस बार का जिक्र नहीं मिलता कि ब्लैक होल की घटना हुई थी। इससे ये स-, क्योंकि अब इतनी बड़ी घटना है भाई, 146 लोग मारे थे, तेईस बड़ी बड़ी बात है बहुत ज़्यादा, लेकिन सियारुल मुतखैनिन ने अगर इसका जिक्र नहीं किया तो कहीं ना कहीं फिर ये अंग्रेजों की एक चाल है और अंग्रेजों की एक झूठी बात, झूठी बात है ये। इसका मतलब ऐसा कुछ हुआ नहीं था। तो झूठी बात बोली क्यों गई होगी? ताकि अंग्रेजों को बताया जाए कि कितने निर्दयी है, मतलब आप समझ रहे हैं ना, एक, एक हाइप क्रिएट की जाए, एक बताया जाए, वो बनाया जाए कि ये तो ऐसे ही है सिराजुद्दौला, ये खराब है, उसके प्रति एक गलत धारणा बनवाई जाए लोगों के मन में। इसीलिए उसने इस तरह की घटना का जिक्र शायद किया होगा, ऐसा कहा जा सकता है, क्योंकि इतने बड़े इतिहासकार ने इस घटना का जिक्र अपनी किताब में नहीं किया। ठीक है, तो ये यहाँ की स्टोरी फिलहाल समझ में आ रही होगी आपको। अब क्या होता है कि हॉलवेल ने इस बात का जिक्र किया, आपको समझ में आ गया, फुल्टा द्वीप में भाग गए थे, ठीक है। अब आपको याद होगा कि हम प्रायद्वीपीय भारत में जब पढ़ रहे थे कि फ्रांसीसी वगैरह आए थे, फिर रॉबर्ट क्लाइव ने मोहम्मद अली को वहां पर गद्दी में बैठाने में, जब कर्नाटक, जो मोहम्मद अली कौन था, मोहम्मद अली था अनवरुद्दीन का बेटा, उसको गद्दी में बैठाने में, कर्नाटक की गद्दी में बैठाने में उसने उसकी मदद की थी, आपको याद होगा पुरानी कहानी। तो कुल मिला के रॉबर्ट क्लाइव यहाँ पर है। अब रॉबर्ट क्लाइव को खबर मिली है कि भैया ऊपर पे जबरदस्त काम हो गया है, वहां पर हमारे साथ बड़े अत्याचार हो रहे हैं, अंग्रेज बोल रहे हैं। रॉबर्ट क्लाइव था तो नाम का क्लर्क, लेकिन ये बड़ा लड़ाकू किस्म का इंसान था। ये भागता हुआ गया, बहुत जल्दी पहुंचा है, बहुत ही जल्दी, इतनी जल्दी ये बंगाल में पहुंचा, जल्दी से जल्दी, और इसने बंगाल में इसने ठान लिया कि मुझे सिराजुद्दौला को हराना है। अब सिराजुद्दौला को हराने के लिए इसके साथ एक बंदा है, उसका नाम है वॉटसन। वॉटसन वॉटसन और ये दोनों की जो जोड़ी होती है ये कमाल करने वाली है। इसकी सेना बहुत छोटी है, उसके पास तो मीर जाफर की, सॉरी, की अपना कौन है, सिराजुद्दौला के पास तो हजारों की संख्या में सैनिक है, उसके बावजूद भी रॉबर्ट क्लाइव की लड़ने की हिम्मत कैसे हो जा रही है सिराजुद्दौला से, जबकि वो नया नया इंसान है, उसे बंगाल के बारे में कुछ नहीं पता। इसका कारण है क्या, घर का भेदी। ये सारे के सारे जो भेदी आपको दिखाई दे रहे हैं, ये लोग निमंत्रण दे रहे हैं रॉबर्ट क्लाइव को। रॉबर्ट क्लाइव को बोल रहे हैं आ जा यार और हरा दे, हम सब बता देंगे कैसे कैसे करना। आप खुद बताओ ना, सेनापति जब आ, मिला हुआ है, जब सेनापति साथ नहीं है तो सेना क्या करोगे, क्योंकि सेनापति का मतलब है जो बोलेगा वो करेगी सेना। अब क्या होता है, रॉबर्ट क्लाइव ऊपर की तरफ आ गया, रॉबर्ट क्लाइव बंगाल की तरफ पहुंच गया। अब इसी बीच में क्या होता है, प्लीज थोड़ा सा स्टोरी को समझना, टाइमलाइन को जरा समझते हुए चलना जो मैं बता रहा हूँ। ये 20 जून की घटना आपको समझ में आ रही है, ब्लैक होल की घटना है। इसके बाद आगे जाकर यहां पर जब ये कलकत्ता को इसने अपने कब्जे में ले लिया था, किसने, सिराजुद्दौला ने कलकत्ता को अपने कब्जे में ले लिया और उसका नाम बदल के रख दिया अलीनगर। कलकत्ता तो जॉब चारनाक ने रखा था ना इसका नाम, जब वो तीन जगह थी, सुतानती, गोविंदपुर और तीसरे का नाम आप बताएंगे, वो तीन चीजों का नाम कलकत्ता रखा हुआ था, कलिकत्ता बोलते थे जिसे। तो इसने क्या किया कि जो ये फोर्ट विलियम था, इसने कलकत्ता का नाम बदलकर रख दिया अलीनगर। अब शायद इसने अलीनगर इसलिए नाम रखा होगा क्योंकि आप जानते हो कि जो सिराजुद्दौला से पहले जो थे अलीवर्दी खान थे, इनके सम्मान में शायद उसने नाम रखा होगा। तो अलीनगर कोई और नहीं, कलकत्ता ही था, उसका नाम बदल दिया था किसने, सिराजुद्दौला ने। ये भी एक छोटा सा क्वेश्चन ध्यान रखना।
अब एक अलीनगर में क्या होता है कि वो अलीनगर का जो राजकाज है सौंप देता है अपने एक बंदे को, अपने एक विश्वसनीय को, जिसका नाम रहता है मानिक चंद। मानिक चंद को वो सौंप देता है कि मानिक चंद को बोलता है कि मैं तुम्हें इंचार्ज बना के देख रहा हूँ, दे रहा हूँ, तुम इस इलाके पर अपना हिसाब किताब रखो, यानी कि अंग्रेजों को मैंने भगा दिया, तुम यहाँ पे रहो। लेकिन ये मानिक चंद भी गद्दार निकलता है, ठीक है ना। तो कुल मिलाकर हम कह सकते हैं सिराजुद्दौला का वही है कि हमें तो अपनों ने लूटा, गैरों में कहाँ दम था, अपनी कश्ती वहाँ लूटी जहाँ पानी कम था, वहाँ डूबी जहाँ पानी कम था। तो उस तरह की कुछ सिचुएशंस यहाँ पे बन रही हैं, क्योंकि मानिक चंद ने अभी क्या करा, अंग्रेजों से रिश्वत वगैरह ली और अंग्रेजों को बेच दिया ये इलाका, ये इलाका अंग्रेजों को बेच दिया। आप देख रहे हो पूरी तरीके से कुछ भी साथ नहीं हो रहा सिराजुद्दौला के, कोई साथ ही नहीं है सिराजुद्दौला के। तो कहने का मतलब है कि सिराजुद्दौला ने अलीनगर, जो कलकत्ता का नाम बदल के अलीनगर रखा था, उसे मानिक चंद को बोला कि तुम इसे संभालो, लेकिन मानिक चंद भी गद्दार निकला, उसने उसे अंग्रेजों को बेच दिया कुछ रुपए लेके। इतनी स्टोरी शायद आपको समझ में आ गई है। इस कारण से क्या होता है कि अब धीरे धीरे ये रॉबर्ट क्लाइव जब यहाँ पर पहुंचता है, ये इसको हरा देता है, किसको, सिराजुद्दौला को, क्योंकि अब आप देख रहे हो गद्दारी हो गई है उसके साथ, इसको हरा देगा। और जब ये हराता है इसको, एक सेकंड ना मैं आपको बताता हूँ, अब जब ये अलीनगर में इसको हराता है तो फिर एक अलीनगर की संधि के नाम से इसे जाना जाता है इतिहास में। अलीनगर की एक संधि हो जाती है, अलीनगर की एक संधि हो जाती है। ये संधि लगभग लगभग 9 फरवरी को हो रही है और ये सत्रह सौ सत्तावन को होगी। इससे पहले छप्पन चल रहा था, अब सत्तावन आ चुका है। अब देखिए यहाँ पर, यहाँ पर छप्पन चल रहा था, अब सत्तावन आ चुका है। अब ये अलीनगर की संधि हो रही है। इस अलीनगर की संधि में क्या होगा वो थोड़ा सा देख लेते हैं। अलीनगर की संधि में ये मिल गया कि इनको बोला गया, अंग्रेजों को ये अधिकार मिल गया कि वो अपने सिक्के की छपाई कर सकते हैं, यानी सिक्के वगैरह जो बनाने का काम है वो कर सकते हैं, एक काम। दूसरा बोला गया सिराजुद्दौला को कि आपको युद्ध क्षतिपूर्ति के रूप में रुपए देने पड़ेंगे, यानी सिराजुद्दौला को बोला कि तुमने हमारा इतना पैसा वगैरह खर्च हुआ तुमसे लड़ने के चक्कर में, युद्ध क्षतिपूर्ति के रूप में हमें पैसे दो। सिराजुद्दौला से पैसे लिए गए। तो ये कुछ ऐसे काम, और साथ में इनको किलेबंदी करने की अपनी परमिशन मिल गई, यानी कि अब अंग्रेज फिर से अपनी किलेबंदी वगैरह कर सकते थे। ये अलीनगर की एक संधि थी जो कि सिराजुद्दौला के लिए एक हार जैसी, हार के समान ही थी। तो ये कुल मिला के अलीनगर की संधि। तो आप प्लीज सीक्वेंस याद रखो, पहले ब्लैक होल की घटना हुई, फिर अलीनगर की संधि होती है। आप जानते हैं सिराजुद्दौला को इतनी दिक्कत क्यों हो रही है अंग्रेजों के साथ? असल में दिक्कत होने का कारण क्या है ना कि ये जो अंग्रेज हैं ये अपनी चला रहे। बताऊं क्यों? क्योंकि 1717 ईस्वी में जब फर्रुखसियर, फर्रुखसियर उनका नाम था जो कि मुगल बादशाह थे, जैसे अकबर बाबर ये लोग थे, इस तरह से 1717 में एक मुगल बादशाह थे, इनका नाम था फर्रुखसियर। इनका इलाज किया था एक डॉक्टर ने, एक डॉक्टर ने इनका इलाज किया था, मैं बाद में बता दूंगा, विक्टर हेक्टर ऐसा कुछ नाम है डॉक्टर का, खैर वो भी खास इंपॉर्टेंट नहीं है। उस डॉक्टर ने जब इनका इलाज किया था, जो कि ईस्ट इंडिया कंपनी का डॉक्टर था, इनकी बीमारी ठीक हो गई थी। इससे खुश हो गए इन्होंने अंग्रेजों को बोला कि यार आप ना मुझे मात्र तीन हजार रुपये दे देना वार्षिक एक साल में, और आप ये बंगाल वगैरह जो इलाका है यहाँ पे फ्री ट्रेड कर सकते हो, मुफ्त व्यापार कर सकते हो, आपसे कोई हम एक्साइज ड्यूटी वगैरह कुछ हम आपसे नहीं लेंगे, आने जाने का कुछ खर्चा वगैरह नहीं लेंगे, जो लेते नहीं सीमा शुल्क वगैरह वो कुछ नहीं लेंगे, तीन हज़ार रुपये वार्षिक दे देना। ये फर्रुखसियर ने अपना शाही फरमान जारी किया था। और साथ में इसने एक बात, एक तो इसने ये बात बोली कि तीन हज़ार रुपये आपको वार्षिक पे हम आपको काम हो जाएगा। तो इस तरीके से। और दूसरा, इनको अपने दस्तखत का अधिकार मिल गया था। मैं आपको बताता हूँ इसका मतलब क्या होगा। देखिए, दस्तखत का मतलब क्या होता है कि जो अंग्रेज व्यापारी थे ना, जो अंग्रेज अधिकारी यहाँ पे थे, अगर ये किसी भी कागज पे अगर अपने साइन कर देते थे तो अब इस पे टैक्स नहीं पड़ेगा, इनके अगर साइन हो जाते थे उस पर, तो ये पहचान थी। अब इसका इन्होंने गलत फायदा उठाया अंग्रेजों ने, क्योंकि जो भारत में रहने वाले कुछ व्यापारी थे ना, इन्होंने इन, इनके साथ साठगांठ करके उनके वाले जो बिजनेस होते थे उस पर भी अपने साइन कर देते थे और फिर वो भी ट्रेड फ्री हो जाते थे। इससे क्या हो गया, जो रेवेन्यू कलेक्शन हो गया बहुत कम हो गया बंगाल में, क्योंकि अब सबके सब लोग फ्री में ट्रेड कर रहे हैं, क्योंकि सरकार के पास पैसा आता कहाँ से, टैक्स वगैरह से, टैक्स कोई दे ही नहीं रहा, और वो हवाला दे दे रहे कि भाई ये फर्रुख सियर का फरमान आया था उसके जरिए हम काम कर रहे हैं। तो ये सब कारण थे जिसके कारण सिराजुद्दौला इन्हें पसंद नहीं कर रहा था। ठीक है, तो फिलहाल हम पहुंच गए थे अलीनगर की संधि में। अलीनगर की तिरस्कारपूर्ण संधि करनी पड़ी सिराजुद्दौला को, और आप देख रहे हैं कि इस, इस शर्त ये हुई। इसके बाद आगे जा जाकर 9 फरवरी के बाद जब बहुत पानी सर के ऊपर से चले जाता है, तो एक दिन जाकर 23 जून के दिन जाकर, एक ऐतिहासिक दिन हम इसे कह सकते हैं, 23 जून सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी को युद्ध का ऐलान हो जाता है। इसे कहते हैं प्लासी का युद्ध। प्लासी एक जगह है जो वर्तमान में बिहार में पड़ती है। प्लासी कहने के पीछे कारण ये है, उस जगह को प्लासी इसलिए कहते हैं कि ये पलाश नाम का एक फूल होता है। आपने शायद देखा होगा अगर आप नॉर्थ इंडिया इस तरफ से आप रिलेटेड हैं तो। पलाश का फूल ना रेड कलर का होता है, आपको स्क्रीन में दिखाई दे रहा होगा। ये रेड कलर का फूल जो होता है इसे, इसे कहते हैं जंगल की आग भी कहते हैं इसे कभी कभी, क्योंकि इतना चमकीला इतना जबरदस्त फूल होता है ये पलाश का। इवन मैं अगर कहूँ तो यूपी और झारखंड का जो इलाका है वहां का जो राज्य पुष्प है यानी जो स्टेट फ्लावर है वो पलाश ही है। तो ये उस पलाश के नाम पे उस जगह को प्लासी कहते थे। तो कहने का मतलब ये हुआ कि 23 जून सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी को प्लासी का युद्ध होता है। प्लासी जो भागीरथी नदी के किनारे बसा हुआ है, आम्रकुंच जगह वहां पर पड़ती है, वहां पर रॉबर्ट क्लाइव पहुंच जाता है और उस तरफ से रॉबर्ट क्लाइव है और दूसरी तरफ से अपने सिराज है, सिराज, सिराजुद्दौला। इन दोनों के बीच युद्ध होना है। लेकिन जैसा कि हम जानते हैं सिराजुद्दौला को लग रहा है कि उसके साथ सब कुछ है, लेकिन उसके साथ तो कोई बंदा ही नहीं है, क्योंकि जो ये पीछे मीर जाफर बैठा हुआ है जो कि इसका सेनापति है, ये क्योंकि एक तरह से मुख्य सेनापति है, लेकिन ये मिल रखा है किसके साथ, अंग्रेजों के साथ। तो ये इसको ऐसे ऐसे वो देता है सुझाव, उल्टे पुल्टे सुझाव देता है, जिससे इसकी हार तय हो जाती है। अगले दिन जब ये युद्ध करने जाता है, मीर जाफर अपनी सेना लेके अलग हो जाता है, बच गया सिराज अकेले, पीछे देखता है कोई है नहीं शामिल। सिराजुद्दौला की हार होती है। सिराजुद्दौला भागता है, भाग के बेचारा भागता है मुर्शिदाबाद। मुर्शिदाबाद कहाँ? मुर्शिद कुली खान, जो पहले सत्रह सौ सत्रह के थे। तो आप ऐसे समझ सकते हो कि मुर्शिदाबाद इसलिए भागता है याद रखने के लिए कि यार इसके दादा परदादा रहते के नाम पे था मुर्शिदाबाद, तो उनके पास जाता है, ऐसा समझ लो याद रखने के लिए, क्योंकि कंफ्यूज कर सकता है आपको कि मुंगेर भागता है कि मुर्शिदाबाद भागता है, तो मुर्शिदाबाद भागता है वो, मुर्शिदाबाद ही भागता है। यहाँ पर मीर जाफर जो है, जो मीर जाफर ऊपर बैठा हुआ, इस मीर जाफर का एक बेटा है, इसका नाम है मीरन। ये मीरन मोहम्मद बेग से, बेग रहता है इसका नाम, बेग से इसकी हत्या करवा देता है। किसकी? सिराजुद्दौला की। सिराजुद्दौला की हत्या हो चुकी है, बस हो गया काम खत्म। मीर जाफर को क्या लालच दिया गया था कि अरे यार सेनापति बन के क्या करोगे, राजा बनो, नवाब बनो। अब इसको बोला गया था कि तुम्हें नवाब बना देंगे अगर सिराजुद्दौला, सिराजुद्दौला अगर हार जाता है, हरा देते हैं उसे। और इसके बेटे ने मोहम्मद बेग से इसकी हत्या भी करवा दी मुर्शिदा, मुर्शिदाबाद में। आ, किसकी हत्या करा दी? सिराजुद्दौला की, कि अब मेरे पिताजी यहाँ पर काम धंधा देखेंगे। तो कुल मिला के ये कहानी है प्लासी के युद्ध की। अगर आप चाहें तो इस चीज़ को थोड़ा सा देख सकते हैं। 1756 में अलीवर्दी खां की मृत्यु के बाद सिराजुद्दौला गद्दी में बैठे, प्लीज़ थोड़ा देखते हुए चलें। बंगाल के नवाब और अंग्रेजों में संघर्ष का प्रमुख कारण 1717 में मुगल बादशाह फर्रुख का शाही फरमान था, जिसके अकॉर्डिंग तीन हज़ार रुपये वार्षिक देने पर उन्हें मुक्त व्यापार की छूट दी गई थी और उनको अपने पर्सनल दस्तखत करने की भी उनको छूट थी। सिराजुद्दौला ने फोर्ट विलियम जो कि कलकत्ता पर अधिकार किया और अंग्रेजों ने भागकर फुल्टा द्वीप पर शरण ली जो कि उड़ीसा में है। इस आक्रमण के समय हालवेल के द्वारा ब्लैक होल की घटना 20 जून 1756 का जिक्र मिलता है। हालवेल कौन है? हालवेल एक कार्यकारी गवर्नर है बंगाल के, 1760 में बने थे। अभी मैं बताऊंगा इनके गवर्नर कौन कौन थे, थोड़ा सा आगे आपको बता दूंगा किस किस समय कौन कौन थे। लेकिन समकालीन इतिहासकार जो गुलाम हुसैन है, उन्होंने अपनी किताब लिखी है मुतखैनीन, सियारुल मुतखैनीन में इस प्रकार का कोई जिक्र नहीं मिलता। इसका मतलब एक सोची समझी साजिश अंग्रेजों की है जो बोली गई है ब्लैक होल की घटना। सिराज ने क्या किया, माणिक चंद को बोला कि आप इंचार्ज बनो कहाँ के, अलीनगर के, लेकिन वो धोखा कर देता है, इसके कारण अलीनगर के हाथ से चले जाता है। फाइनली आप देखोगे क्लाइव द्वारा फ्रांसीसी बस्ती चंद्रनगर पर, यह हमने उस समय भी पढ़ा था जब हम फ्रांसीसियों के साथ तृतीय कर्नाटक युद्ध पढ़ रहे थे। चंद्रनगर पर विजय के बाद सिराज को मजबूरी में अलीनगर की संधि करनी पड़ती है। चंद्रनगर ये वही बस्ती है जिसे सबसे पहले अंग्रेजों ने बसाया था, वो सॉरी फ्रांसीसियों ने बसाया था। आपको याद होगा चंद्रनगर शाइस्ता खान 1674 में जो लीज पर जमीन दी गई थी उस पर सोलह सौ नब्बे बयानवे के करीब चंद्रनगर बसा हुआ था बंगाल के करीब। तो कहने का मतलब है कि चंद्रनगर पर विजय जब कर लेता है वॉटसन के साथ मिलकर क्लाइव, तो फिर अब कहने का मतलब ये है कि सिराज मजबूर हो जाता है अलीनगर की संधि। मैंने बता दिया कि अलीनगर की संधि में क्या हुआ। इसमें अंग्रेजों को कलकत्ता की किलेबंदी करने की, सिक्के ढालने की और युद्ध क्षतिपूर्ति का वचन दिया जाता है। इस तरह से शायद आप स्टोरी को समझ चुके होंगे। प्लासी का युद्ध कैसे होता है? रॉबर्ट क्लाइव के बीच भागीरथी नदी के किनारे आम्रकुंच में लड़ा जाता है, मैंने बता दिया। मीर जाफर जो कि सेनापति राय दुर्लभ जो कि दीवान रहता है, अमीर चंद जगत सेठ राय वल्लभ ने विश्वासघात किया था। बहुत इंपॉर्टेंट चीज, भले कोई ना हो इसके साथ, लेकिन दो बंदे जिनका इतिहास बड़े सम्मान के साथ जिक्र करता है सिराजुद्दौला के सम्मान में, उसका नाम है मोहनलाल और मीर मदान। मोहनलाल और मीर मदान, ये दो ऐसे बंदे रहते हैं, मुझे स्पेशली लिखना पड़ रहा है इनका नाम क्योंकि इन्होंने गद्दारी नहीं की, इसलिए इनका नाम लिखना चाहिए, चाहिए मुझे। तो मोहनलाल और मीर मदान ये दो ऐसे रहते हैं जो कि मरते दम तक वीर गति को प्राप्त हो जाते हैं, लेकिन ये सिराजुद्दौला का साथ नहीं छोड़ते। ये दो रहते हैं, इसलिए इतिहास इन्हें याद रखता है। मीर मदान और मोहनलाल ने सिराज की तरफ से वीर गति को प्राप्त हुए, अंत तक लड़ते रहते। युद्ध के बाद सिराज भागकर मुर्शिदाबाद गया, मुर्शिद कुली खान समझ लो यहाँ दादा के वहां गया, जहां मीर जाफर के बेटे मीरन ने मोहम्मद बेग से उसकी हत्या करा दी। कई बार क्वेश्चन ऐसा बना, एक बार यूपीएससी का क्वेश्चन इस तरह का बना हुआ था, स्टेटमेंट में था, उसका एक स्टेटमेंट ऐसे था कि सिराजुद्दौला की जो हत्या की गई थी वो मोहम्मद, वो मीरन के द्वारा की गई थी। गलत, मीरन के द्वारा नहीं करी गई थी, मीरन ने कराई थी मोहम्मद बेग से। यानी उसमें क्वेश्चन ऐसा था कि मीरन ने उसकी हत्या करी थी, मीरन ने नहीं करी थी, मीरन ने करवाई थी। किससे करवाई थी? मोहम्मद बेग से। मीरन कौन था? उसका बेटा था।
कुछ इस तरह से कहानी थी। अच्छा, प्लासी के युद्ध के परिणाम क्या हुए? प्लासी के युद्ध का परिणाम ये हुआ कि मीर जाफर को बोला गया कि लो भैया तुम नवाब बन गए, मीर जाफर को नवाब बना दिया गया। लेकिन मीर जाफर ने बोला कि लो बंगाल, बिहार, उड़ीसा, ये तीन जगह जो है, एक है बंगाल, एक है बिहार, एक है उड़ीसा, इन तीन जगहों की दीवानी नहीं, ध्यान रखना, यहां पर मुक्त व्यापार का अधिकार मिल गया, दीवानी वगैरह नहीं, दीवानी आगे आएगा, मुक्त व्यापार करने का अधिकार मिल गया, यानी फ्री ट्रेड करो आराम से, कोई पैसे वगैरह मत दो। ये मीर जाफर ने इन्हें छूट दे दी। अब नवाब बना रखा कुछ तो छूट देगा, असल में ये नवाब उनकी कठपुतली एक तरह की, वो किंग मेकर बन चुके हैं असल में अंग्रेज, अब वो जो बोलेंगे वो होगा। तो कहने का मतलब है कि बंगाल, बिहार, उड़ीसा में अंग्रेज अब मुक्त व्यापार कर सकते हैं, एक कंडीशन। दूसरी बात, ये ऐतिहासिक युद्ध रहा था इस कारण से, क्योंकि इसके बाद क्या हो गया कि अंग्रेजों, अंग्रेज पहले क्या करते थे, भारत से जो व्यापार के लिए जो सामान लेते थे उसको अपने वहां ले जाते थे, फिर बेचते थे, फिर मुनाफा कमाते थे। यानी कि पहले अपने वहां से पैसे लेकर आते थे सामान खरीदने के लिए, अब ये नहीं रहा। अब वो बंगाल से जो यहाँ से बंगाल से ही पैसे वगैरह जो मिलते थे उसी अपने प्रॉफिट से चीज़ों को खरीदते थे, उसी से बेचते थे। अब उन्हें अपने देश से यानी कि अपने इंग्लैंड से पैसे लाकर सामान खरीदने की जरूरत नहीं थी, वो यहीं के पैसे से सामान खरीदते थे। तो कहने का मतलब ये हो गया कि यहाँ से बंगाल की एक तरह से दुर्गति स्टार्ट हो गई भारत के इतिहास में। आगे जाकर 1770 का जो भयंकर अकाल बंगाल में पड़ा था उसका कारण कहीं ना कहीं ये भी था। तो एक आपको बात समझ में आ रही होगी। तो कुल मिलाकर इस तरह की कंडीशंस हो चुकी है। और तीसरी बात ये इंपॉर्टेंट है, ये मैंने आपको बता दिया। और 24 परगना जो वहां पर एक जगह पड़ती है उसको क्लाइव को उसकी जिम्मेदारी सौंप दी गई थी, ये मैंने आपको बता दिया। सर्वोच्च राजनीतिक शक्ति बनकर वो उभर गए, क्योंकि अभी तक सिर्फ वो व्यापारिक कंपनी थे, लेकिन अब वो एक ऐसी चीज बन गए थे जो कि राजाओं को नृप निर्माता हो चुके थे, किंग मेकर बन चुके थे, क्योंकि राजा नवाब ही उनके अब इशारों पर घूमता था। तो कुछ इस तरीके से प्लासी का युद्ध के परिणाम हुए। होपफुली आपको ये बातें समझ में आ गई होगी। इसके बाद क्या होता है कि सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी के बाद जो ये होता है, सत्रह सौ साठ ईस्वी तक मीर जाफर अपने काम धंधे करता है, लेकिन सत्रह सौ साठ ईस्वी में मीर जाफर को हटा दिया जाता है। अंग्रेज मीर जाफर को हटा देते हैं गद्दी से, नवाब था ना, हटा देते हैं। क्या आरोप लगाते हैं, बोलते हैं डचेस के साथ मिला हुआ हमारे खिलाफ षड्यंत्र रच रहा। अब डच की बात आपको याद आएगी क्योंकि सत्रह सौ उनसठ ईस्वी में वेदरा की लड़ाई हुई है डचों के साथ, आपको थोड़ा सा याद होगा, प्लीज लिंक कर रहा हूं मैं चीजों को। तो इसका मतलब ये बोलता है कि डचों के साथ मिला हुआ इसलिए हम इसको हटा रहे भाई, ये हमारे लिए खतरा है। तो इसके कारण मीर जाफर को यहाँ से हटा दिया जाता है गद्दी से। देख रहे हो आप, इसने धोखा किया था ना उसके साथ, अपने उसके साथ, इसके साथ अब ये हुआ। अब इसके बाद क्या होता है कि सत्रह सौ साठ ईस्वी से थोड़े मीर जाफर को हटाने के बाद यहाँ पर बैठाया जाता है मीर कासिम को। मीर कासिम को, कासिम को गद्दी पर बैठाया जाता है। इसको वेंसीटॉट ने, वेंसीटॉट कौन है, एक बंदा है जिसका नाम है वेंसीटॉट। मैं भी थोड़ा सा ना ये चीज लिख के दिखा दूंगा, थोड़ा सा वीडियो लंबा भले ही जा सकता है आज, लेकिन काम का वीडियो है। वेंसीटॉट बंगाल का गवर्नर था, ये इसका कार्यकाल लगभग सत्रह सौ साठ से पैंसठ का है, मैं आपको बताऊंगा। इसने इसे क्रांति का है, यानी कि मीर जाफर को हटाना और मीर कासिम को बैठाना, इसने इसे क्रांति की संज्ञा दी है। बहुत बार क्वेश्चन एग्जामिनेशन में बना है कि मीर कासिम को गद्दी पर बैठाना और सत्रह सौ साठ में मीर जाफर को हटाने की घटना को क्रांति की संज्ञा इनमें से किसने दी है? रॉबर्ट क्लाइव ने, वे-, वेरेलिस्ट ने और कर्टियस ने या फिर वेंसिटॉट ने? वेंसिटॉट ने।
वेंसिटॉट ने घटना दी। वेंसिटॉट कौन है? गवर्नर है उस समय का, बंगाल का। इसने बोला है बाद में कि यार ये घटना बड़ी क्रांतिकारी थी। असल में मीर कासिम का बोला गया कि तुम नवाब हो अब से। अब जब ये नवाब बना तो इसने क्या किया, सबसे पहले गिफ्ट तो देना पड़ेगा नवाब बनने के बारे में। इसने उनतीस लाख रुपए अंग्रेजों को पहले गिफ्ट दिए कि लो भैया आपने मुझे नवाब बनाया, उसके बदले उनतीस लाख रुपए। साथ में इसने सी एम वी, जैसे सी एम भी है, अच्छा सी एम, चीफ मिनिस्टर भी आ रहे, भी आ रहे मतलब वी, वैसे याद रखने के लिए। सी का मतलब हो गया आपका चटगांव, और एम फॉर हो गया मिदनापुर, और वी फॉर हो गया आपका वर्धमान। तो ये वर्धमान एक जगह, वर्धमान अभी मैंने सब लिखी है चीज़ आगे, डोंट वरी। यह है मिदनापुर, ये जगह बंगाल में पड़ती है मिदनापुर, और ये आपका चटगांव आप समझ सकते हो। ये तीन जगह की जो थी जमींदारी जो थी इसने अंग्रेजों को सौंप दी। ये दो गिफ्ट तो इसने सबसे पहले अंग्रेजों का कर दिया। कोई भी बात फालतू नहीं है, हर एक बात बहुत इंपॉर्टेंट है, प्लीज ध्यान से पढ़ना। आगे सारी बातें टू द पॉइंट लिखी है, उनको समझना, अभी कहानी के थ्रू समझ लो, ठीक है। उनतीस लाख रुपए इसने अंग्रेजों को गिफ्ट करे। दूसरा इसने चटगांव, मिदनापुर और वर्धमान की जो जमींदारी थी, दीवानी नहीं, जमींदारी इसने अंग्रेजों को सौंप दी। अब इसके बाद ये यहाँ का राजा बनता है, लेकिन ना ये नवाब थोड़ा सा समझदार है, ये थोड़ा सा कुशल प्रशासक है मीर कासिम। ये क्या बोलता है, ये बोलता है ऐसे तो ये अंग्रेजों की कठपुतली बन के नहीं रहना। ये क्या करता है, अपनी यूरोपियन पद्धति पर अपनी सेना को विकसित करता है, यानी कि अपनी सेना को अनुशासित बनाता है, छोटी सेना लेकिन संगठित सेना और अच्छी अनुशासित सेना बनाने का प्रयास करता है और अच्छी अच्छी काम करने की कोशिश ही करता है। ये एक काम ये जो महत्वपूर्ण करता है, ये आंतरिक कर को खत्म कर देता है। अभी तक क्या था ना कि बंगाल के मार्केट में आंतरिक कर लगते थे। आंतरिक कर का मतलब कि अगर आप ट्रेड कर रहे हो तो आपको टैक्स देना पड़ेगा, लेकिन इस टैक्स से कौन फ्री थे? अंग्रेज फ्री थे, क्योंकि फर्रुख सियर का फरमान था। इसने क्या किया, इसने आंतरिक कर सबके लिए समाप्त कर दिया। इसने बोला कोई नहीं देगा टैक्स। ऐसा नहीं बोला अंग्रेजों को तुम टैक्स दोगे, लेकिन इसने बोला कोई नहीं देगा। इससे क्या हो गया, अंग्रेजों के विशेषाधिकार छिन गए। अंग्रेजों से उसने कुछ लिया नहीं है, लेकिन औरों से जो वो लेता था वो छोड़ दिया, बोला कोई नहीं देगा टैक्स। इससे अंग्रेजों को लगा यार ये क्या काम कर रहे हैं। तो सत्रह सौ बासठ ईस्वी के करीब की घटना है, आंतरिक कर समाप्त कर दिया। और एक नया कर इसने शुरू किया, इसका नाम इसने खिराज कर रखा। इसने बोला टैक्स सबके सब दोगे एक नया तरीके का, और वाला तरीके का कर मैं हटा रहा हूं, एक नया तरीका कर सबको देना पड़ेगा। इससे अंग्रेज चढ़ गए, ये जो अंग्रेज थे चढ़ गए। इन्होंने सत्रह सौ तिरसठ में इसके खिलाफ युद्ध की घोषणा कर दी। सत्रह सौ तिरसठ में इसके खिलाफ युद्ध की घोषणा कर दी है। सत्रह सौ चौंसठ में इनके बीच में बक्सर का युद्ध होगा, और बक्सर का युद्ध हम नेक्स्ट लेक्चर में अपने देखेंगे। फिलहाल ये चीज़ आपको समझ में आ रही होंगी। अब आप देखिए मीर कासिम को नया नया चुना गया, वेंसिटॉट ने इस घटना को क्रांति की संज्ञा दी है, ये बात आप समझ चुके हैं। मीर कासिम ने नवाब बनने के बाद कंपनी को उनतीस लाख रुपए दिए। मिदनापुर, वर्धमान, चटगांव, यानी कि सीएम भी है, अच्छा सीएम भी, ये ऐसे याद रखना। कासिम योग्य शासक था, उसने यूरोपियन प्रणाली से सेना मजबूत की, नौकरशाही यानी ब्यूरोक्रेट्स जो आप बनने जा रहे हैं उसका पुनर्गठन किया और अपनी राजधानी मुर्शिदाबाद से मुंगेर ले गया। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है यार, वो अपनी राजधानी कहां से कहां ले गया, ध्यान रखना, मुंगेर से मुर्शिदाबाद नहीं ले गया, मुर्शिदाबाद से मुंगेर ले गया।
अभी तक सिराजुद्दौला के टाइम पे मुर्शिदाबाद थी राजधानी। सत्रह में उसने क्रांतिकारी निर्णय लेते हुए आंतरिक व्यापार पर सभी तरह के जो टैक्सेस थे उसे माफ कर दिया। अब उसने क्या किया, सत खिजरी जमा, ठीक है, थोड़ा सा ध्यान रखना, ये यहाँ पर जो मैंने आपको बताया था ये खिजरी जमा है, इसका नाम जो मैं खिराज कह रहा हूँ गलती से, इसका नाम क्या है, खिजरी जमा, तो ध्यान रखेंगे। तो खिजरी जमा नाम का एक नया टैक्स उसने लगा दिया मीर कासिम ने। सत्रह सौ चौंसठ में इसके खिलाफ युद्ध होता है इसके साथ, अंग्रेजों के साथ। कैसे होगा युद्ध उसको हम थोड़ा डिटेल में अगले लेक्चर में देखेंगे, वो बक्सर का युद्ध कहलाएगा। फिलहाल आपके लिए जो काम है वो ये, ये आप इन क्वेश्चंस के जवाब देंगे सही सही, जहाँ पर एक्सप्लेनेशन की जरूरत होगी वहाँ एक्सप्लेनेशन भी लिखना नीचे पर, और जिसका सही बिल्कुल सही एक्यूरेट जवाब रहेगा उसे मैं पिन कर दूंगा कमेंट में ताकि औरों को वो हेल्प कर सके। इनमें से क्या सत्य है, प्लीज़ बहुत ध्यान से पढ़ना है। मैंने क्वेश्चन जानबूझ के ऐसे बनाए रहते हैं ताकि आपको उसमें कुछ ना कुछ अच्छा मिले और आप कुछ गलती वगैरह करो ताकि आगे ना कर पाओ गलती। ध्यान से पढ़ो सारी चीज़ों को जो जो लिखी हुई है, ठीक है, ध्यान से प्लीज़, आराम से पढ़ना। पांचों क्वेश्चन ही है, मीर जाफर ने धोखे से देख लो आराम से, ठीक है, ठीक है। अब हमारा जो नेक्स्ट लेक्चर होने वाला है that will be about battle of Buxar. हम बक्सर के युद्ध को देखेंगे और उसी में हम देख लेंगे कि द्वैत शासन क्या था। इस तरह से हमारा बंगाल का अधिग्रहण वाला पोर्शन फिनिश होगा। फिर हम देखेंगे कि कैसे मराठे आए, मराठों के साथ कैसे कैसे अंग्रेजों ने क्या क्या काम किया, बहुत इंपॉर्टेंट है मराठा भी। उसके बाद फिर हम देखेंगे कि पंजाब में उनका अधिग्रहण कैसे हुआ। फिर हम देखेंगे लॉर्ड वेलेजली ने अपनी सहायक संधि कैसे चलाई। फिर लॉर्ड डलहौजी का व्यवगत सिद्धांत जो चला था, यानी जो डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स जो चला था, उसको हम डिस्कशन करेंगे। फिर हम देखेंगे कि जो देसी रियासतें थी उसके प्रति ब्रिटिशर्स की किस तरह की, अ, उनकी भूमिका थी या उन्होंने किस तरह की नीतियों को अपने अपनाया। इस तरह से हमारे अंग्रेजों की विजय नाम का जो चैप्टर है, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है modern history का, शुरुआती फेज का, ये आपका कंप्लीट हो जाएगा। अगर आपको ये लेक्चर इन्फॉर्मेटिव लगा, वीडियो को जरूर प्लीज़ लाइक करें और शेयर और सब्सक्राइब जरूर इस चैनल को करें, और जो भी क्वेरीज हों कमेंट सेक्शन में लिखें। Telling good bye, see you, take care, जय हिंद।